कैटरेक्ट, जिसको हिंदी में मोतियाबिंद भी बोलते हैं, उसके कारण ब्लाइंडनेस बहुत बढ़ रही थी इंडिया में, जिसको हटाने के लिए डॉक्टर गोविंदप्पा वेंकट स्वामी ने 1976 में Aravind Eye Care Hospital की शुरुआत की। Hello everyone, welcome to our channel EverythingAboutHealthcare. अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज ये बहुत बड़ा नेटवर्क बन गया है आई केयर हॉस्पिटल्स का, और कैटरेक्ट रिलेटेड ब्लाइंडनेस को हटाने के लिए इसका बहुत बड़ा योगदान है। ये एक Non Profit Organisation है। Aravind Eye Care को दुनिया का लार्जेस्ट आई केयर प्रोवाइडर कहा जाता है, जिसकी शुरुआत एक किराए के घर से 11 बेड के अस्पताल से हुई, जो आज 4000 बेड का ग्रुप बन गया है, जिसमें 7 टर्शरी आई केयर हॉस्पिटल, 6 सेकेंडरी आई केयर हॉस्पिटल, 6 कम्युनिटी आई क्लिनिक्स और 70 प्राइमरी आई केयर सेंटर्स हैं south india में। Madurai से इसकी शुरुआत हुई और आज ये इतनी सारी लोकेशंस पर अवेलेबल है, जैसे कि देख सकते हैं चेन्नई, पौंडीचेरी, Madurai, तिरुनेलवेली, तुत्तीकोरिन, कोयम्बटूर, सेलम, कई सारी लोकेशंस पर है। और इसके अलावा ये नाइजीरिया में भी इसका एक सेंटर है बहुत बड़ा। सर्विसेज की बात करें अगर तो कई सारी सर्जरीज प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि देख सकते हैं adult cataract, childhood cataracts, corneal diseases पे भी कॉर्नियल ट्रांसप्लांटेशन होता है यहाँ पर, कॉर्नियल अल्सर का treatment होता है, ड्राई आई और बच्चों की आई केयर के लिए भी यहाँ पर इलाज होता है, allergic conjunctivitis, childhood cataracts, lazy eye, paediatric refractive errors, LASIK surgery और रिफ्रैक्टिव एरर्स भी होते हैं। इनकी और सर्विसेज की अगर बात करें तो जैसे कि देख सकते हैं अपन आई हॉस्पिटल्स तो ये प्रोवाइड करते हैं, आउटरीच मतलब कैंप वगैरह भी प्रोवाइड करते हैं ये, टेली ophthalmology भी होती है जिससे रिमोट एरियाज़ में डॉक्टर treatment कर सके वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग या अलग माध्यम से। एजुकेशन एंड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी है इनके, कंसल्टेंसी भी प्रोवाइड करते हैं, बहुत बड़े सेंटर हैं इनकी कंसल्टेंसी के। मैन्युफैक्चरिंग देखें, जैसे मैन्युफैक्चरिंग औरो लैब इनकी खुद की यूनिट है। ये डेवलपिंग कंट्रीज़ को सस्ते लेंस और इक्विपमेंट प्रोवाइड करती है। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ बयानवे में हुई। 1990 में ये डिबेट चल रही थी कि आईओएल मतलब इंट्रा ऑक्यूलर लेंस जो कैटरेक्ट सर्जरी में काम आता है, वो डेवलपिंग कंट्रीज़ के लोग नहीं ले पाएंगे, क्योंकि ये उस टाइम सौ डॉलर का आ रहा था और इतने पैसे नहीं थे डेवलपिंग कंट्रीज़ के लोगों के पास। तब Aravind Eye Care सेंटर वालों ने खुद की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट स्टार्ट की, औरो लैब, और ये कीमत ले आए सौ डॉलर से दस डॉलर तक उस लेंस की, मतलब वन बाय टेंथ कर दी इन लोगों ने कीमत। यहाँ पर देख सकते हैं ये लेंस इस तरीके होता है, आईओएल लेंस इंट्राऑक्यूलर।
और इनको वर्ल्ड के मतलब सारे एक्रेडिटेशन भी मिले। बेस्ट लेंस बनाया इन लोगों ने और बहुत सस्ता बनाया। आज ये लेंस 160 देशों को सप्लाई करते हैं और जिसमें से 60 प्रतिशत सप्लाई Non Profit Organisations को जाती है। लेंस के अलावा कई सारे और इक्विपमेंट्स भी बनाते हैं अब ये। आई बैंक भी इनकी एक सर्विस है, छः आई बैंक है इनके अंडर में, और एक इंसान के आई डोनेशन से दो कॉर्नियल ब्लाइंड लोगों को रोशनी मिलती है। ये हर साल करीब ढाई हज़ार कैंप्स ऑर्गेनाइज करते हैं, मतलब हफ्ते के लगभग चालीस। गांव और छोटे शहरों में, क्योंकि आज भी गांव में जागरूकता कम है बीमारियों के प्रति, और जिसको सर्जरी की ज़रूरत होती है उनको हॉस्पिटल बुला लिया जाता है। और जो ये आई कैंप्स का पूरा कॉन्सेप्ट है वो डॉक्टर गोविंदप्पा ने ही डिज़ाइन किया था और इसका उन्होंने पूरा एक्सपेरिमेंट किया जब वो गवर्नमेंट सर्विस में थे। उसके बाद जब उन्होंने ये ऑर्गेनाइजेशन खोली तो यहाँ भी अप्लाई किया, क्योंकि उनको पता था कि कई लोगों को पता ही नहीं होगा कि उनकी रोशनी कम या क्यों जा रही है, किस वजह से जा रही है, इसलिए कैंप ऑर्गेनाइज करवाया उन्होंने। कॉस्ट ऑफ treatment की अगर बात करें तो ये पेशेंट के ऊपर है कि उसे फ्री, सब्सिडाइज्ड या पेड सर्विस लेना है। वैसे पेड सर्विस भी काफ़ी सस्ती है। प्राइस रेंज है इकतालीस डॉलर से एक सौ पच्चीस डॉलर, मतलब लगभग तीन हज़ार से लेके दस हज़ार। और ये सब हो पाया है उनकी इनोवेशन की वजह से, जो वो सौ डॉलर का लेंस दस डॉलर तक ले आए, मतलब लगभग सात हज़ार में आने वाला लेंस ये सात सौ में प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर कोई पेड सर्विस लेता है तो वो दो फ्री सर्विस लेने वालों का इलाज का खर्च उठा रहा है। डॉक्टर गोविंदप्पा बहुत ही विजनरी आदमी थे। उनका मानना था कि जिसकी आंखों की रोशनी बचाई जा सकती है उसकी बचनी चाहिए, फिर वो अमीर हो या गरीब। कभी रुके नहीं ये, हमेशा इनोवेशन की और कुछ ना कुछ नए रास्ते निकाले। जब लेंस की कीमत एक अड़ंगा बनने लगी तो उन्होंने उसकी प्राइस वन बाय टेन तक घटा दी। अगर आज इंडिया में कैटरेक्ट के कारण ब्लाइंडनेस बिल्कुल ना के बराबर होने वाली है तो इसके पीछे सबसे बड़ा रोल इनका ही है, डॉक्टर गोविंदप्पा वेंकट स्वामी का। आज भी इनके परिवार के बत्तीस लोग Aravind Eye Care में सेवा दे रहे हैं। हर तरह से बेस्ट है हॉस्पिटल और डेफिनेटली आप इसे कंसिडर कर सकते हैं आई सर्जरीज के लिए। अपॉइंटमेंट ऑनलाइन नहीं होता यहाँ पर, लेकिन ऑफलाइन जाने पर भी कोई दिक्कत नहीं होगी। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए इस वीडियो को अगर ये इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो। और किसी हॉस्पिटल के बारे में जिसके बारे में आपको रिव्यू चाहिए वो आप कमेंट करके बता सकते हैं।